Hello everyone, welcome the channel the CMA ACADEMY। आज एक नोटिफिकेशन आया है इंस्टीट्यूट की तरफ से फॉर FOUNDATION स्टूडेंट के लिए। नोटिफिकेशन क्या है, हमारे जो FOUNDATION के बच्चे हैं उनके लिए क्या है, यहाँ पे बोल रहा है कि mock test इंस्ट्रक्शन के लिए है। जो mock test होने वाला है सिक्सटी, सिक्स सितंबर को और 30 अगस्त को। 30 अगस्त को इसलिए हमारा इंस्टीट्यूट, अ, वो mock test रखवा रहा है क्योंकि जो 6 सितंबर को पेपर होगा उसके प्रिपरेशन के लिए हमारा इंस्टीट्यूट इसे करवा रहा है, जिससे कि आप पूरा, अ, समझ जाओ कि कैसे टेस्ट आपको देना है और कैसे आपको सारी तैयारी करनी है। तो चलिए एक बार मैं आपको बता देता हूँ कि 30 अगस्त को पेपर होगा। 30 अगस्त को ये बात ध्यान दे लेना, 10 बजे से पेपर स्टार्ट होगा, 10:25 तक ये दो पेपर चलेंगे, paper number 1 and paper number 2। 10 बजे से लेके 10:25 तक, मतलब आपको 25 मिनट मिलेगा दो सब्जेक्ट को सॉल्व करने के लिए, economics and management and account का ये दो पेपर मिलेगा। उसके बाद आपको 10:25 से लेके 10:35 तक, मतलब आपको यहाँ पे 10 मिनट का, आ, मिनट का आपको ब्रेक दिया जाएगा, जिससे कि आप थोड़ा रिलैक्स हो सको, ठीक है। 10 मिनट का ब्रेक होगा। उसके बाद 10:35 से लेके 11 बजे तक दो पेपर MCQ सॉल्व करने पड़ेंगे, लॉ एंड एथिक्स का, बिजनेस मैथमेटिक्स और स्टैटिस्टिक्स का, ठीक है। यहाँ पे पेपर नंबर 3 और पेपर नंबर 4 आपको यहाँ पे, आ, मिलेगा सॉल्व करने के लिए, मतलब फर्दर आपको टाइम मिलेगा 11 बजे तक, तो 11 बजे तक आपका लास्ट डेट होगा MCQ सॉल्व करने के लिए। ये सब तो सबको पता चल गया होगा। अब इंस्टीट्यूट का जो इम्पोर्टेंट guideline है वो हमको पढ़ना है और उसको हमको फॉलो भी करना है, बिकॉज अगर हमें guideline नहीं पता होगा तो हमें कैसे लॉगिन करना है, क्या करना है, वो हमको पता होना चाहिए। पहली बात ये है, ये जो पेपर जो ये भी जो 30 अगस्त को जो पेपर होगा वो किन के लिए होगा, ऐसे स्टूडेंट को करेंगे पेपर एलिजिबल, जो, जो व्यक्ति जो, जो स्टूडेंट एलिजिबल होंगे सितंबर के लिए, वही स्टूडेंट अगस्त का पेपर ही दे सकते हैं जो इंस्टीट्यूट हमें कंडक्ट करवा रहा है एग्ज़ाम के लिए, ठीक है। दोबारा बोलता हूँ, ऐसे स्टूडेंट जो एलिजिबल होंगे 6 सितंबर को पेपर देने के लिए, वही स्टूडेंट 30 अगस्त को भी एलिजिबल होंगे ये MCQ को देने के लिए, और कोई से भी स्टूडेंट एलिजिबल नहीं होंगे। दूसरी बात, जो, ए, 6 सितंबर की जो, अ, guideline है वो इंस्टीट्यूट जल्दी रिलीज़ कर देगी, यहाँ पे इन्होंने लिखा है। एंड दूसरी बात बोल रहा है कि अपने ईमेल आईडी और जो रजिस्टर्ड mobile नंबर है वो उसको रेगुलरली चेक करें, ताकि इंस्टीट्यूट आपको कभी भी आपको ईमेल आईडी का पासवर्ड और की, मतलब आपका यूज़र आईडी एंड पासवर्ड कभी भी भेज सकती है लॉगिन करने के लिए, जो 6 सितंबर का होगा या फिर 30 अगस्त वाला जो पेपर होगा वो दोनों का। यहाँ पे लिखा है कि please regularly check your email ID, registered email ID with us and SMS for more update from ICMAI वाला, ठीक है। जो ICMA इंस्टीट्यूट जो है वो आपको ईमेल आईडी पे जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी आपने उन्होंने दी होगी और एसएमएस जो अपने फ़ोन नंबर दिया होगा उस पर ये लोग कर सके।
Details will be shared with all student on here on their registered mail ID. जो उनकी रजिस्टर्ड मेल आईडी होगी वहाँ पे on update and link of examination. दूसरी बात बोलता है कि यूनिक ईमेल आईडी होगी या जो mobile नंबर होगा जो required for appearing the examination. Okay, दूसरी बात यहाँ बोलता है कि it is a highly recommended to appear the mock test. यहाँ बोलते हैं कि ज़्यादा आप बहुत ज़्यादा है कि आप लोग 30 अगस्त का जो mock test होगा वो देना, वो भी कब, 10 बजे होगा, सुबह के 10 बजे ये दिया जाएगा आपको टेस्ट और लिंक आपको प्रोवाइड की जाएगी आपके ईमेल आईडी पे। ठीक है, ये सब हो गया। अब हम आते हैं अपने examination पहले, examination होने से पहले 10 बजे से पहले हमको क्या-क्या रखना है अपने पास। तो एक बार मैं आपको जूम करके पढ़ाता हूँ जिससे कि पूरी की पूरी Clarification हो जाए हमें कि कहीं भी कुछ दिक्कत ना हो। Examination स्टार्ट होने से पहले, चाहे वो 6 सितंबर वाला हो या 30 अगस्त वाला हो, 30 अगस्त वाला क्या है, एक तरह का आपको एग्जाम्पल दे रहे हैं कि 6 सितंबर को जो एग्ज़ाम होगा वो ऐसे ही किया जाएगा। 6 सितंबर का जो एग्ज़ाम होगा सेम टू सेम ऐसे ही किया जाएगा जैसे अभी हम 30 अगस्त को ले रहे हैं। मान लो कि आपका एग्ज़ाम जो है, आप ये एक्सपेक्ट कर लो या एज्यूम कर लो कि जो मेरा 6 सितंबर को एग्ज़ाम होना था वो अब 30 अगस्त को होने वाला है। इससे आपकी तैयारी भी हो जाएगी और साथ ही साथ आपके अंदर थोड़ा कॉन्फिडेंस भी आ जाएगा कि हमें ऐसे एग्ज़ाम देना है MCQ वाला। ठीक है, और मैं आपको एक बात बता दूं, आपके लिए बहुत अच्छा मैं गिफ्ट लेके आया हूँ, आ, आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा। ठीक है, और भाई examination से पहले आपको क्या-क्या अपने पास रखना है, बोलता है कि इंस्टीट्यूट बोलते हैं कि please keep your government identification identity proof like voter ID card, driving licence, Aadhaar card etcetera, जो भी आपके पास है, जो गवर्नमेंट आइडेंटिटी प्रूफ है, या फिर आप student ID card with you before starting the mock test. और आप student ID card जो इंस्टीट्यूट प्रोवाइड करता है आपको student ID card, वो इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे मिल जाएगा आपको, वो भी आप अपने mock test के दौरान रख सकते हैं। ये आपको, अ, जो this need to be upload on the online examination page before the starting the examination. और अपने पास और क्या-क्या रखना है, please keep your login details. Login details मतलब जो Registration ID होगा जो इंस्टीट्यूट ने आपको प्रोवाइड किया है, नेम एंड पास की जो आपको इंस्टीट्यूट प्रोवाइड करेगा Passkey, shared over the mail in hard copy और writing write on a paper before starting the examination. और once you open the examination page, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए इन्होंने यहाँ से ब्लैक पॉइंट से ब्लैक से इन्होंने, आ, बोल्ड कर रखा है। तो you once you open the examination page, जब आप लोग examination पेज को ओपन कर लेंगे, you will not able to access your mails, file on computer, laptop and mobile. बोलता है यहाँ पे इंस्टीट्यूट, जब आप लोग एक बार examination पेज को ओपन कर लोगे तो आप अपने मेल को एक्सेस नहीं कर पाओगे, जो कंप्यूटर या laptop में जो आप फाइल एक्सेस कर रहे होगे उसको भी आप ओपन नहीं कर पाओगे, ऐसा वहाँ पे इन्होंने रिस्ट्रिक्शन बना रखा है, ठीक है। तीसरा पॉइंट यहाँ पे क्या बोलते हैं कि आप ऐसे रूम में बैठे जहाँ एकदम शांत हो और ऐसे जगह से दूर रहें जहाँ ज़्यादा लाइट आ रही हो, लाइक जैसे window. Try to avoid bright light behind you, मतलब आपको जो पीछे हो, पीछे साइड में ज़्यादा रोशनी ना हो, जिससे कि आपको थोड़ा प्रॉब्लम हो एग्जाम देने में। चौथा पॉइंट बोलता है इंस्टीट्यूट कि अपने जो Google Chrome है, चाहे वो mobile का हो, laptop का हो, टैबलेट का हो, कंप्यूटर का हो, उनका जो Google Chrome है उसे आप अपडेट कर लें और सारी परमिशन को अलाउ कर दें। जैसे कौन कौन सी परमिशन, Webcam, मतलब यहाँ पे आपको एक कैमरे की ज़रूरत पड़ेगी। जिनके पास laptop है वो तो बढ़िया है, जिनके पास फ़ोन है उनका भी ठीक है, लेकिन जिनके पास कंप्यूटर है, पीसी है, उनके पास तो Webcam नहीं होगा, तो उनको क्या करना पड़ेगा, एक Webcam लेना पड़ेगा। Because यहाँ पे रिकमेंडेड है, इंस्टीट्यूट ने बोला है कि यहाँ पे इंस्टीट्यूट ने बोला है कि आप Webcam लगाएंगे, अगर आपने Webcam नहीं लगाओगे तो आपका जो examination पेज होगा वो ओपन नहीं होगा। तो यहाँ पे आपको Webcam देना पड़ेगा और microphone का भी अलाउंस देना पड़ेगा, जो दोनों ही अलाउ करने पड़ेंगे, आपको परमिशन देना पड़ेगा Webcam का भी और microphone का भी। From setting before you download the application on your computer and laptop and mobile, ठीक है, यहाँ पे आपको करना पड़ेगा ना। यहाँ पे लास्ट का सेकंड पॉइंट क्या बोलता है कि the the examination will start sharp at ten AM. तो examination जो स्टार्ट होगा वो दस बजे होगा, सुबह के दस बजे। Please ensure you log in at a ten AM. आपको दस बजे तक ही लॉग इन हो जाना है, दस बजे के बाद लॉग इन हो गए तो नहीं होगा। और लास्ट बात बोलता है यहाँ पे इंस्टीट्यूट कि आप ये, ये ध्यान दीजिए कि आपके पास एक इनफ पावर बैकअप होना चाहिए। इन केस अगर आपकी electricity फेल हो जाती है, मतलब electricity कट जाती है, laptop की बैटरी, mobile की बैटरी उतर जाती है, कम हो जाती है, या फ़ोन switch off हो जाता है या laptop switch off हो जाता है, तो उसके लिए आपके पास एक इनफ पावर बैकअप होना चाहिए, जिससे कि आप अपना फ़ोन, आप अपना laptop या कंप्यूटर <clears throat> चार्ज कर सकें। कंप्यूटर आपके पास यूपीएस होना चाहिए, यूपीएस से आप चार्ज कर सकते हैं, एक तरह की बैटरी होती है उसमें। Please use a fast and reliable internet connection during the exam so that you do not have a not face any internet issue. मतलब यहाँ बोला है कि एक से चार एम बी पी एस आपके पास कम से कम नेट होना चाहिए स्पीड, जिससे कि आपका कोई प्रॉब्लम ना हो क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने में। ये इंस्टीट्यूट की guideline है, ये इनका पॉइंट ये बोलते हैं।
नाउ यहाँ पे इंस्टीट्यूट एक हमें अच्छा बताते काम बताते हैं कि अगर आपको चेक करना कि आपका Webcam और ये microphone की वर्किंग फंक्शनलिटी चल रही है कि नहीं चल रही, वो इन्होंने यहाँ पे दो लिंक प्रोवाइड किया है। ये लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से जाके ले सकते हैं। यहाँ इंस्टीट्यूट बोलता है कि to check working functionality of your webcam and microphone use the following links. इस लिंक को आपको करके आप अपना Webcam एंड microphone test कर सकते हैं। वहाँ पे आपको एक Webcam का कैमरा दिखा देगा कि आपका जो फेस की क्लियरिटी वो सही है, और microphone का वॉइस टेस्ट करवा देंगे जिससे कि आपका microphone क्लियर है कि नहीं है। Microphone के लिए अपने अपना ईयरफोन भी ले सकते हैं, हेडफोन भी यूज़ कर सकते हैं, वहाँ पे ये दोनों काम हो जाएगा। Basic infrastructure requirement for examination. अब ये जो बेसिक क्या है इसमें, एक तो आपको इंटरनेट कनेक्शन होनी चाहिए अच्छी, मतलब एक से चार M B P S speed होनी चाहिए। laptop और डेस्कटॉप में Webcam एंड microphone भी होना चाहिए। और दूसरा कि जो Google Chrome हो वो अपडेट होना चाहिए, जो लेटेस्ट वर्जन वाला Google Chrome हो उसे आपको रखना है अपने laptop, डेस्कटॉप या mobile फ़ोन में। ना आते हैं mobile फ़ोन्स के बारे में। Mobile फ़ोन में क्या है कि जो आपके पास ऑपरेटिंग सिस्टम होना चाहिए, ऑपरेटिंग सिस्टम पाँच या उससे अबव होना चाहिए, ठीक है। Mobile फ़ोन में फंक्शनल फ्रंट कैमरा होना चाहिए, मतलब ऐसा mobile फ़ोन हो जहाँ पे आपका फ्रंट कैमरा अच्छे से वर्किंग कर रहा हो, जिससे कि आप लोग वो आप लोगों को देख सके कि आप लोग कोई चीटिंग किसी प्रकार का नहीं कर रहे हैं, ठीक है। नाउ अब आते हैं ड्यूरिंग the examination के ऊपर कि ड्यूरिंग the examination में आपको क्या करना है। ड्यूरिंग the examination में अगर आपके पास Webcam Webcam और microphone नहीं है तो आपको यहाँ पे जो एक क्वेश्चन पेपर होगा, अगर आपके पास Webcam और microphone इनेबल्ड नहीं है तो आपका जो स्टार्टिंग जो टेस्ट होगा क्वेश्चन पेपर वो लोड नहीं किया जाएगा। ऐसा इन्होंने एक आ, सेटिंग बिठा रखी है, जैसे कि तो microphone is not detected at the time of before the test. Do not press backup, backspace, refresh और close the window during the examination. आपको यहाँ पे ऐसी कोई भी चीज़ें नहीं करनी है जिससे कि आपका examination में प्रॉब्लम हो। विंडो को रिफ्रेश नहीं करना, विंडो को क्लोज नहीं करना और विंडो को बैक स्पेस भी नहीं करना। Do not submit the examination unless you have attempt the all question. अगर आप लोगों ने सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर लिया है तो आपको अभी उसे सबमिट नहीं करना जब तक आपका examination खत्म नहीं होता। The test once submitted will not be reset. जब आप लोग टेस्ट को सबमिट कर देंगे तो आप उसे दोबारा रीसेट नहीं कर सकते। Okay, you need to be attempt all question of the test in one go. All question are mandatory. There is no negative marking. यहाँ पे एक अच्छी बात बताई इन्होंने कि यहाँ पे कोई नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है।
In case of power failure, अगर मान लो कि इलेक्ट्रिसिटी कट जाती है तो आपको पैनिक नहीं होना है। Restart the test using the same login information and the same browser. The test will start from the same question which you have left earlier and all attempted question are remain attempted. अगर मान लो किसी भी प्रकार का आपके यहाँ पे मान लो इलेक्ट्रिसिटी कट जाती है या फिर laptop की बैटरी ख़त्म हो जाती है, mobile की बैटरी ख़त्म हो जाती है, तो आप कोई पैनिक होने की बात नहीं है। ये कहते हैं कि आप अपना इस टेस्ट को दोबारा रिस्टार्ट कर सकते हैं उसी, उसी login ID से, उसी Passkey से आप उसी क्वेश्चन पे जाएंगे जिस क्वेश्चन पे आपका ये ख़त्म हुआ था, जिस क्वेश्चन पे आपका laptop, फ़ोन और कंप्यूटर बंद हुआ था। अब जितने क्वेश्चन आप लोगों ने अटैम्प्ट किया होगा वो क्वेश्चन आपके अटेम्प्टेड रहेंगे। ठीक है ना। अगर आप सबमिट, जो आप टेस्ट सबमिट करोगे वो फेल हो जाता है, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे आपको एक काम करना है कि in case the at the time of submission you don't have an internet connection, please do not panic. The uncommitted answer will be visible on the screen in front of you. Please save the page pressing the control plus S, जिसे हम, अ, ये शॉर्टकट की है क-, अ, किसी भी फाइल को सेव करने के लिए, and save the page as a PDF of the answer sheet displayed in the front of you. Note the below details and, uh, and send it screen. अगर आपको, अ, सब टेस्ट को सबमिट करने में अगर आप फेल हो जाते हैं, इंटरनेट कनेक्शन नहीं है या किसी प्रकार का कोई भी प्रॉब्लम हो जाती है, तो आपको क्या करना है, इस मेल आईडी पे आपको भेजना है वो टेस्ट। ठीक है, पहले आपको उसे पीडीएफ में सेव करना है जो आपके स्क्रीन पे ही होगा, उसके बाद आपको ये मेल पे भेजना है। फर्स्ट को, अ, आपको लिखना है को क्यूबस आईडी जो होगी and unsubmitted question answer, uh, question number and answer वो आपको यहाँ पे करना है। In case of any query during the mock, mock examination, please mail at the this email ID or contact ICMA and all the best. ये पूरी की पूरी guideline है जो इंस्टीट्यूट की तरफ से प्रोवाइड है हमारे 6 सितंबर के examination के लिए और 30 अगस्त को जो एग्ज़ाम हो रहा है उसके लिए। 30 अगस्त का जो एग्ज़ाम हो रहा है उसको आप मान लो कि हमारा ये 6 सितंबर का एग्ज़ाम हो रहा है, जिससे कि आपके अंदर थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाएगा, ये तो पता चल जाएगा कि हमारा एग्ज़ाम कैसे होने वाला है। ठीक है, तो चलिए आपको एक गिफ्ट देने की बात आई थी। गिफ्ट ये देना है कि हम लोग आपको 2000 MCQ प्रोवाइड कर रहे हैं फुल चारों सब्जेक्ट के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट। आपको नीचे, अ, व्हाट्सएप का कॉन्टैक्ट नंबर मिल जाएगा, आप अपना नंबर वहाँ पे, अ, मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपको, अ, MCQ जो है 2000 MCQ वो आपको हम प्रोवाइड कर देंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.